यहां पर लगे हैं दो फुट के पौधे को आधा आधा किलो के अमरूद देख सकते हैं और पबीता देख लिए आप छोटा सा पेड़ है पूरा लदा हुआ है फलो से आप देख सें शाम का थोड़ा सा समय था तो अंधेरा यह है नास पती कर अधर पिछे बेरी है बेरी पिछे जो भी आपको दिखाएंगे वो भी लगी भी हुई है अपको फोफ़ी वाले भी दिखाता हूं लास्ट में तो चाइनी समरूद है बबु फोश्या है तो आम है यह इसे चाइनी समरूद बोलते हैं आप देख सकते हैं तो इदर आम है, देखेंगे, बारामासी आम बोला जाता है, जिसके अंदर आप देखेंगे, अभी भी आम जो लगे हुए हैं, तो कुछ में बूर भी आ रहा है, तो इदर बबू कोशा ये, इलापादी से मुरूद बोलते हैं, वो है, मुरूद देखेंगे हैं, ये मुरूद लगा हुआ है, इदर निम्बू है, जिसे हम कागजी निम्बू बोलते हैं, वो वाले, आप देखेंगे हैं, बहुत जदा निम्बू लगे भी हुए हैं, और भी आ रहे हैं उदर केला है पीछे लो काट है उसके तो इदर बेरी है अंजीर है अंजीर का प्राइज में आपको बता दो तीन हंडर रुपीस है तो बिल के पादे भी है इनके पास दिख सकते हैं तो जामून ये है चैरी के पादे चैरी है उदर बेरी है तो ये कटल जो होता है वो कटल हर के पौदे है ये है आडू आडू के पीछे मुरूद फिर जामून है अनार है आडू की दो तिन बराइटी है लग लग इनके पास तो पीछे जो बड़े साइब में दे सकते हैं ये जहां मून की लग सी बराइटी पड़ी है इनके पास जो वाइट जामन होता हूँ है और इदर बड़े वाला जो निम्बू होता है जो काफी ज्यादा बड़े कॉंट्री में लग जाते हैं वह वाले जनास पती के बड़े प्लांट है मरूद है वन केजी यह फालसा फल होते हैं बहुत छोट-छोट से लगते हैं अग साइज में कावडिंग रेट होता है उसके साथ ले सकते हैं आप पीछे मेंगो का प्लांट है अब देसे आम का आम में भी तीन-चार वराइटी साथी है लग लग तो जामून देख सकते हैं कि इधर पड़ी है क्या होता है कि जो पौदे के प्राइज होते हैं वो उसके अकावडिंग होते हैं जितने हाइट होती है जितने साल पुराना होता है यह देखें आपके यह निम्बू है काफी साथ बड़े साई में हम रूत दिखा देते हैं आपको लगे हुए भी तो यह बेरी है आप देख सकते हैं कितने बड़ी बेरी लगी हुए नर्सरी भाले तोड़ते नहीं है क्योंकि उन्हों इस दिखाना होता है कि हमारे जो प्लांटा उसके अंदर फल लगा हुआ है यह देखें यह सूख रहे हैं बीच में इन्होंने पर तोड़ा नहीं हु होग है